बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे, बोलो श्री सतगुरु महाराज की। प्राणधार आत्म संबंधी सुंदर साथ जी, कल की चर्चा में हमने योग के सभी आठ अंगों के विषय में सुना। ध्यान किसे कहते हैं, समाधि किसे कहते हैं, ध्यान के मार्ग में कौन-कौन सी परेशानियां, कौन-कौन सी बाधाएं आती है, उन सभी बाधाओं का समाधान क्या है उसे सुना। वेदांत के अद्वैतवादी विचारधारा के विषय में सुना, उसमें श्री जी ने क्या प्रश्न किया उसे सुना। फिर हमने निजानंद संप्रदाय की पद्धति को सुनना शुरू किया, जिसमें हमने सुना कि हरिद्वार के आचार्यों ने जो श्री जी को चौबीस प्रश्न पूछे थे, उनमें से तीन प्रश्नों के उत्तर, सतगुरु कौन है, सूत्र कौन है, सूत्र किसे कहते हैं, तथा शिखा किसे कहा गया है, इन तीन प्रश्नों का उत्तर सुना था। अब कल की अंतिम चौपाई को दोहरा करके हम आगे बढ़ते हैं। सतगुरु ब्रह्मानंद है, सूत्र है अक्षर रूप, शिखा सदा इनसे परे, चेतन चिद जो अनूप, चेतन चिद जो अनूप, सेवन है पुरुषोत्तम। अब अगला प्रश्न था कि हमें सेवा किसकी करनी चाहिए। श्री जी ने उत्तर दिया कि हम उत्तम पुरुष की सेवा करते हैं। उत्तम पुरुष किसे कहते हैं? पुरुषों में जो उत्तम है उसे उत्तम पुरुष कहा जाता है। अब यहाँ कौन से पुरुष की बात हो रही है? कई बार ये भी लग सकता है कि दुनिया में आठ अरब की जनसंख्या पहुंच गई है, जिसमें यदि पचास-पचास प्रतिशत भी मान ले तब भी चार अरब की जनसंख्या तो पुरुषों की होगी। उनमें से उत्तम कौन है, या कोई होगा उनमें से उत्तम पुरुष? पर यहाँ ऐसा नहीं है। गीता में तीन पुरुषों की बात की है। एक है क्षर, दूसरा अक्षर और तीसरा उत्तम पुरुष। गीता क्या कहती है? द्वाविमौ पुरुषौ लोके क्षरः अक्षर एव च, क्षरः सर्वाणि भूतानि कूटस्थो अक्षर उच्यते। उत्तमः पुरुषः त्वन्य परमात्मा इति उदाहरित, यो लोकत्रयमाविश्य विहर्तव्य ईश्वर। तीन पुरुष के बारे में बता रहे हैं गीता के पंद्रहवें अध्याय में, और कृष्ण जी कहते हैं कि अर्जुन, तीन पुरुष हैं। सबसे पहला क्षर, और क्षर किसको बोलते हैं? क्षरः सर्वाणि भूतानि, सभी प्राणियों में जो संकल्प मात्र से चेतना के रूप में अथवा जीव के रूप में विराजमान है, उस आदिनारायण को अथवा महाविष्णु को क्षर कहा गया है। अक्षर को कूटस्थ कहा है, कूटस्थो अक्षर उच्यते। अक्षर ब्रह्म कौन है? राज्य जो कि सच्चिदानंद स्वरूप हैं, उनके सत अंग का स्वरूप है अक्षर ब्रह्म, सत का स्वरूप। राज्य स्वयं आनंद के स्वरूप हैं। अक्षर ब्रह्म को कूटस्थ कहा है, जो सत अंग है उसको कूटस्थ कहा है। कूटस्थ कहने का कारण क्या है? जैसे हम बोलचाल की भाषा में कूटस्थ का अर्थ होता है न्यूट्रल। जैसे हमने आप में से बहुत सारे लोग होंगे जिन्होंने साइंस पढ़ी होगी, परमाणुओं में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन माइनस और प्लस होते हैं उसमें, और जो न्यूट्रॉन होता है वो न माइनस होता है न प्लस होता है। जैसे हम गाड़ी भी चलाते हैं, गाड़ी में कुछ गियर आगे के होते हैं, फ्रंट गियर, एक गियर रिवर्स का होता है और एक होता है न्यूट्रल। तो ये जो न्यूट्रॉन है, न्यूट्रल है और कूटस्थ है, ये एक ही जैसा है। जैसे जब गाड़ी को हम न्यूट्रल में डालते हैं, जिस तरफ ढलान होगी अपने आप ही चला जाएगा, या फिर धक्का देंगे तो चढ़ाई की तरफ भी हम लेकर के जा सकते हैं। न्यूट्रल में हम ये नहीं कह सकते कि गाड़ी आगे जाएगी कि पीछे जाएगी, वो तो परिस्थिति के हिसाब से अगर आगे ढलान होगी तो आगे चली जाएगी, पीछे ढलान होगी तो पीछे चली जाएगी। अक्षर ब्रह्म की भी लीला कुछ इस तरह की ही है। आदि नारायण जिसको हमने क्षर पुरुष कहा, उसकी लीला माइनस की है। माइनस क्यों? क्योंकि यहाँ दुख रूपी लीला होती है। इस संसार में थोड़ा सा सुख है और बहुत ज्यादा दुख है।
तो ये जो लीला है ये माइनस की लीला है। राज्य की जो लीला है परम धाम में वह आनंद की लीला है जो कि प्लस है। पर अक्षर ब्रह्म न परम धाम के आनंद की लीला में प्रत्यक्ष रूप से सहभागी हो सकते हैं और न यहाँ दुख की लीला में प्रत्यक्ष रूप से सहभागी हो सकते हैं। उनके मन के संकल्प के स्वरूप से वह खेल बनाता है, तो इधर माया में भी वह सहभागी हैं और परम धाम में प्रतिदिन आनंद लेने के लिए सुबह सुबह वह राज्य का दर्शन करने के लिए जाते हैं। जब राज्य तीजी भूमि के पड़साल में होते हैं, उधर उनको प्रेम भी चाहिए और उनके ही मन का स्वरूप इधर दुख की लीला भी करता है। तो आनंद की लीला में भी जाना चाह रहे हैं और दुख की लीला में भी सहभागी हो रहे हैं। इसलिए अक्षर को कूटस्थ कहा है, न वो प्लस है न वह माइनस है। तो एक हो गया क्षर पुरुष, दूसरा हो गया अक्षर पुरुष, और जो तीसरा है उसको कहेंगे उत्तम पुरुष। इन दोनों से जो ऊपर है, इन दोनों से उत्तम है। और क्या कह रहे हैं, उत्तम पुरुषः तु अन्य परमात्मा इति उदाहरित। कृष्ण जी कह रहे हैं कि हे अर्जुन, जो उत्तम पुरुष है वही परमात्मा है। अब कई बार जो गीता को मानने वाले हैं, जो श्री कृष्ण जी के उपासक हैं, वो कह देते हैं कि नहीं, कृष्ण ही उत्तम पुरुष हैं, कृष्ण ही परमात्मा है। पर वास्तव में ऐसा नहीं है। देखिए, ब्रज की लीला करने वाले जो कृष्ण हैं उनमें राज्य की शक्ति है, परमात्मा की लीला हुई है ग्यारह वर्ष बावन दिन, लेकिन जो गीता गीता का ज्ञान देने वाले कृष्ण हैं वे परमात्मा नहीं है। कैसे नहीं है? लोगों को ये भी सवाल होता है। गीता के अठारहवें अध्याय में एक श्लोक आता है जो बहुत ही प्रचलित है कि सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज। इसका अर्थ ये लगाया जाता है कि कृष्ण जी कह रहे हैं अर्जुन को कि हे अर्जुन, तू सभी धर्मों को छोड़कर मेरी शरण में आ, अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्ष इष्यामि मासुच, मैं तुझे हर प्रकार के पाप से मुक्त करा दूंगा। जबकि इसका अर्थ ऐसा नहीं है। इसका अर्थ क्या है? यदि इसका अर्थ ऐसा माना जाए कि अर्जुन को कृष्ण जी कह रहे हैं तू सभी धर्मों को छोड़कर मेरी शरण में आ, तो प्रश्न ये होता है कि उस समय कौन कौन से धर्म थे? पांच हजार साल पहले कौन से धर्म थे? एक ही सनातन मत था। तो यहाँ दुनिया में जितने मत मतांतर चल रहे हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध, कन्फ्यूशियस, पारसी, इन सब धर्मों की तो बात ही नहीं हो रही है। हिंदुओं में बहुत सारे संप्रदाय हैं, उनकी तो बात ही नहीं हो रही है, क्योंकि जिस समय महाभारत का युद्ध हुआ इस समय ऐसे कोई भी अलग अलग धर्म या अलग अलग संप्रदाय नहीं थे। और कृष्ण जी को तो पता है कि धर्म एक ही है। तो वहाँ इस श्लोक का अर्थ ऐसे है कि गीता के अठारह अध्याय हैं, अठारह अध्याय में हर अध्याय का अलग अलग विषय है। कहीं सांख्य योग की बात कर रहे हैं, कभी राजयोग की बात कर रहे हैं, कभी कह रहे हैं अर्जुन विषाद योग, ऐसे ऐसे अलग अलग योग है वहां पर। कहीं कर्म योग की बात कर रहे हैं। अब अलग अलग प्रकार के योगों की जहां बात की जा रही है, अर्जुन संशय आत्मा है, अर्थात बारंबार संशय करता रहता है, उसको कोई बात समझ में नहीं आती है। अठारहवें अध्याय तक पहुंचते पहुंचते भी जब अर्जुन को बात समझ में नहीं आई तो कृष्ण जी ने कहा कि ठीक है, तुझे कोई बात समझ में नहीं आ रही, कोई बात नहीं, तू मेरी शरण में आ, अर्थात जितना मैं कहता हूं तू उस पर चल, तू उस पर भी चलेगा तो मैं तुझे सभी पापों से मुक्ति दिला दूंगा। बहुत ज़्यादा ज्ञान के चक्कर में फंसने की आवश्यकता नहीं है। ये है यहाँ सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज का अर्थ। क्योंकि उसी अठारहवें अध्याय में एक श्लोक है कि हे अर्जुन, तू सब कुछ छोड़कर उस परमात्मा की शरण में जा। तमेव शरणम गच्छ सर्वभावेन भारत, हर प्रकार के भावों से युक्त होकर उस एक परमात्मा की शरण में जा। तो यहाँ तो कृष्ण जी अर्जुन को परमात्मा की शरण में जाने की बात कर रहे हैं, तो वो स्वयं परमात्मा कैसे हो सकते हैं? कृष्ण जी एक योगी हैं। गीता आपने कभी खोल करके अगर नहीं देखी हो तो खोलकर देख लीजिए। अंतिम श्लोक में कहा है, यत्र योगेश्वर कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धर तत्र श्री विजयो भूति ध्रुव नितिर मतिर मम। जहाँ योगेश्वर कृष्ण है, जहाँ धनुर्धारी अर्जुन है, वहाँ विजय निश्चित है। तो यहाँ कृष्ण जी को योगेश्वर ही बताया है। गीता में ही कृष्ण जी कहते हैं, हे अर्जुन, तेरे और मेरे बहुत से जन्म हो चुके हैं, बहूनि में जन्मानि व्यतीतानि तव च अर्जुन तान्यहम वेत्थ सर्वाणि न त्वं वेत्थ परम तप। हे अर्जुन, तेरे और मेरे अनेक जन्म हो चुके हैं, जिनमें से मैं उन जन्मों को जानता हूं पर तू नहीं जानता है। तो इस तरह से कृष्ण जी बारंबार जन्म ले रहे हैं, उनको योगी कहा जा रहा है, वे स्वयं किसी और परमात्मा के शरण में जाने की बात कर रहे हैं, तो उन्हें परमात्मा नहीं कहा गया है। हाँ, इस संसार में जितने व्यक्ति हुए उनमें से कृष्ण जी उत्तम है, लीला पुरुषोत्तम है, पर परमात्मा तो उनसे भी अलग कोई है। महाभारत में ये जो गीता है, महाभारत का ही एक अंश है। तो गीता का अवतरण होने के बाद 18 दिन तक महाभारत का युद्ध चलता रहा। युद्ध के बाद जब सब कुछ ठीक हो गया, अश्वमेधिक पर्व आता है महाभारत के अंदर। उसमें कृष्ण जी ने सबको पूछा कि अब मुझे जाना है, किसी को कुछ पूछना है, किसी को कुछ चाहिए तो बताइए। अर्जुन ने पूछा कि केशव, आपने जो युद्ध के पहले मुझे उपदेश दिया था, कौन सा? गीता वाला, कि वो जो उपदेश दिया था वो मुझे दोबारा दीजिए क्योंकि वो मैं भूल गया। तो कृष्ण जी ने अर्जुन को डांटते हुए कहा कि हे अर्जुन, तू तो दुर्बुद्धि निकला, मंदबुद्धि निकला, और दूसरा तेरे अंदर श्रद्धा नहीं है ऐसा मुझे लगा, क्योंकि श्रद्धावान अगर तू होता तो मैंने जो उपदेश दिया उसको तो भूलता नहीं। कहते हैं नूनम अश्रद्धानो असि दुर्मेधा असि संजय। कहते हैं अब मैं उस ज्ञान को दोबारा नहीं दे सकता। न च शक्यम पुनर्वक्तुम अशेषेण धनंजय। हे अर्जुन, मैं अब उस ज्ञान को दोबारा नहीं बता सकता। क्यों नहीं बता सकता? कहते हैं परम ही ब्रह्म कथितम योग युक्तेन तन्मया। मैंने वो ज्ञान अपने तरफ से नहीं कहा था, जब मैं योग युक्त हुआ था, योग युक्त अवस्था में परमात्मा के द्वारा मैंने उस ज्ञान को प्राप्त करके तुझे बताया था। तो इस तरह से श्री कृष्ण जी स्वयं अर्जुन को उस परमात्मा की तरफ जाने की बात कह रहे हैं जो कौन है? उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष त्वन्य परमात्मा इति उदाहरित। तो उस उत्तम पुरुष की हम सेवा करते हैं, वही उत्तम पुरुष हमारा आराध्य है, हम उन्हीं की भक्ति करते हैं, जिसको हम प्रेम से राज्य कहते हैं, प्राणनाथ कहते हैं, अक्षरातीत कहते हैं। तो कह रहे हैं सेवन है पुरुषोत्तम। आगे क्या कहा? गोत्र चिदानंद जान। हमारा गोत्र है चिदानंद। गोत्र किसे कहते हैं? जिस किसी ऋषि मुनि के द्वारा किसी वंश की शुरुआत होती है तो उसे गोत्र कहा जाता है। और इसका एक सकारात्मक पक्ष है। हमारे यहाँ गोत्र जो याद रखने की परंपरा थी, इसका कारण ये था कि हमें ये बताया जा सके, हम ये समझे कि हम किसी न किसी ऋषि की संतान हैं, ऋषि मुनि की त्यागी तपस्वियों की संतान है, जिससे कि हम अपने पूर्वजों के गुणों को याद करें कि ये इतने बड़े ऋषि हुए, हमारे कुल में इतने बड़े ऋषि हुए, अथवा इतने बड़े ऋषि के कुल में हम उत्पन्न हुए, तो हमारा भी कर्तव्य कुछ बनता है। इसलिए गोत्र याद रखा जाता था। लेकिन बाद में धीरे धीरे मध्यकाल में ऐसा हुआ कि गोत्र को भेदभाव का एक जरिया मान लिया गया कि इस गोत्र के ब्राह्मण लोगों का गोत्र ये है, क्षत्रियों का ये गोत्र है, वैश्यों का ये गोत्र है, जबकि ऐसा नहीं है।
कोई अपने आप को सांडिल्य गोत्र बताता है, कोई कौटिल्य गोत्र बताता है, कोई भारद्वाज गोत्र बताता है, बहुत सारे गोत्र हैं जिनसे किसी वंश की उत्पत्ति हुई है। अब यहाँ हम कह रहे हैं गोत्र चिदानंद जान। हमारा गोत्र क्या है? चिदानंद गोत्र। पर क्यों? हमारा जो वंश है, हमारा जो परिवार है, वह आत्मा का है, ब्रह्म सृष्टि का है, जो कि उत्पन्न तो नहीं हुआ है, पर हम स्वयं को क्या कहते हैं? हम श्यामा जी के अंग हैं। और श्यामा जी किसके अंग हैं? राज जी के। हम कहते हैं ना सुबह चंदन चढ़ाते हुए श्यामा जी ना अंग हो सुंदर सा। तो राज जी और श्यामा जी के अंग रूपा हम ब्रह्म सृष्टि हैं। तो जो चिदानंद है वहाँ चिद और आनंद दो शब्द हैं। राज जी और श्यामा जी ही हमारे गोत्र हैं, हमारा गोत्र चिदानंद है। और आगे कहते हैं परम किशोरी इष्ट है। हमारे इष्ट कौन है? परम किशोरी। परम किशोरी कौन है? राज जी किशोर स्वरूप हैं, उसी तरह से श्यामा जी भी किशोरी हैं। जो हमारा आराध्य है उसकी अर्धांगिनी को इष्ट कहा जाता है। हमारे आराध्य हुए उत्तम पुरुष राज जी, तो उनकी आनंद अंग श्यामा जी हमारी इष्ट हैं, उनको हम इष्ट के रूप में मानते हैं। और आगे कहते हैं पतिव्रता साधन मान। हमारा साधन कौन सा है? पतिव्रता साधन। पतिव्रता साधन का मतलब क्या होता है? जैसे एक पतिव्रता स्त्री होती है, उसका पति से जो प्रेम होता है या पति के लिए जो भाव होता है, वैसा और किसी के लिए भी नहीं होता है। और यदि किसी के मन में अपने पति के अतिरिक्त किसी और के मन लिए वैसा भाव है तो उसको पति पतिव्रता नहीं कह सकते। सम्मान सबका होता है। पतिव्रता स्त्री अपने सास ससुर का भी ख्याल रखेगी। घर में यदि पति के बड़े भाई वगैरह होंगे, जेठ जेठाइन, देवर देवरानी, ननद, जितने होंगे परिवार में लोग, उन सब का ध्यान रखेगी। अपने बच्चों का भी ध्यान रखेगी, पड़ोसियों का भी ध्यान रखेगी, मायके के तरफ का भी ध्यान रखेगी। पर उसके लिए पहले नंबर पर कौन आता है? पति। दूसरा कोई नहीं आता है। पति पत्नी के संदर्भ में बहुत सारे चुटकुले बनाते रहते हैं लोग, पति पत्नी के संबंध के विषय में हंसी उड़ाते रहते हैं, लेकिन वास्तव में देखा जाए तो चलिए हाँ, हंसी को एक एक तरफ रख दिया जाए तो पति पत्नी का संबंध इस तरह से सबसे नज़दीकी का होता है। एक बार क्या हुआ कि कहीं पर एक बहुत बड़ी पार्टी का आयोजन हुआ था और वहाँ लोग बैठे हुए थे और आपस में वही पति पत्नी वाले जोक, पति पत्नी वाले चुटकुले सुनना सुन सुना करके हंस रहे थे। एक व्यक्ति को ये बुरा लगा कि जिस संबंध को हमारे शास्त्रों में इतना ऊंचा माना है उसको ऐसे कैसे बता रहे हैं। तो उन्होंने सबको, सब लोगों को बुलाया, आवाज़ दे करके इकट्ठी की, एक बोर्ड वहां पर लाया और बोले कि हम एक गेम खेलते हैं, हम एक खेल खेलते हैं। एक महिला को बुलाया गया और महिला को कहा कि आपके जीवन के जो सबसे नज़दीकी लोग होंगे ऐसे पंद्रह रिश्तेदारों के यहाँ पर नाम लिखो। तो उस महिला ने क्या किया, पति का नाम लिखा, बच्चों का नाम लिखा, सास ससुर का नाम लिखा, अपने माता पिता, भाई बहन, इन सब का नाम लिखा। पंद्रह लोगों की लिस्ट पूरी हो गई। अंतिम में सहेली वगैरह आई, उन सब की लिस्ट की वजह से पंद्रह लोग पूरे हो गए। फिर उसने कहा कि इनमें से किसी पांच को हटाना हो, आप किसको हटाओगे? अब बुरा तो लगता है, पर उसने क्या किया, अपने सहेलियों को हटा दिया। फिर कहा कि और पांच लोगों को हटाओ। उस महिला ने अपने घर के मायके के तरफ के लोगों को हटा दिया उसमें से, नाम में से। अब इधर घर के लोग बचे। फिर कहा कि इसमें से तीन लोग और कम कर दो। तो उसने क्या किया, सास ससुर दोनों का भी हटा दिया, अपने बच्चे का भी हटा दिया, एक बचा पति। और उस समय वो महिला रो रही थी। तो उस व्यक्ति ने कहा जो ये खेल खिला रहा था, उसने कहा कि देखिए, पति पत्नी के ऊपर चाहे कितने भी चुटकुले बनाए जाएं, कितनी भी हंसी उड़ाए जाए उस संबंध की, पर उससे बड़ा संबंध कोई हो ही नहीं सकता है। आप लोग भी यदि एकांत में चिंतन करेंगे इसी विषय में कि यदि कभी ऐसी आवश्यकता पड़ जाए कि पति और बच्चे में से किसी एक को चुनना पड़े तो किसको चुनेंगे, तो जितनी भी महिलाएं होंगी वो पहले नंबर पर पति को ही चुनेंगे, बच्चे को बाद में चुनते हैं। हाँ, भले ही बच्चे के आने के बाद पति पत्नी में उतनी ज़्यादा बातचीत न हो पाई हो या समय कम दे पाए हो एक दूसरे को, क्योंकि बच्चे की तरफ ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, पर ये वास्तविकता है। इसी तरह से यहाँ पतिव्रता साधन का तात्पर्य ये है कि हमारी जो भक्ति है वह भी ऐसी होनी चाहिए कि जैसे एक पतिव्रता स्त्री पति के अतिरिक्त किसी और को वो स्थान नहीं देती, इसी तरह से परमात्मा एक है, उस एक परमात्मा की भक्ति करनी चाहिए। वो एक परमात्मा कौन है जिसके विषय में अभी हमने थोड़ी देर पहले सुना, जो उत्तम पुरुष है, उत्तम पुरुष अन्य परमात्मा इति उदाहरित। और उसी गीता में कृष्ण जी ने ये बात भी बताई कि अर्जुन, पुरुषः स परः पार्थ भक्त्या लभ्या तो अनन्या, कि उस उत्तम पुरुष परमात्मा को अनन्य प्रेम लक्षणा भक्ति के द्वारा पाया जा सकता है। अनन्य भक्ति का तात्पर्य क्या है? एक की भक्ति करना, अन्य किसी की ना करना। शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में क्या कहा है? यो अन्य देवताम उपासते स न वेद यथा पशुभिरेव देवानाम। जो एक परमात्मा को छोड़कर अनेक की उपासना करते हैं वे विद्वानों के बीच में पशु के समान हैं। अब प्रश्न ये होता है कि जो राज्य की सेवा करना शुरू करे तो क्या दूसरे देवी देवताओं का अपमान करना चाहिए? ऐसा नहीं है। अपमान करने की कोई नहीं कह रहा है। जैसे पति का स्थान जो होता है पत्नी के लिए वो अपना अलग होता है, पर सम्मान सेवा तो सबकी होती है ना। तो सबका सम्मान किया जाए, सभी महापुरुषों का सम्मान किया जाए, लेकिन भक्ति एक परमात्मा की की जाए, एक अक्षरातीत की की जाए। तो वाणी क्या कहती है? पतिव्रता पणे सेविये न थइये वेश्या जिम, एक मेली ने अनेक कीजे तेणी थाए धनी वट केम। हमारी भक्ति पतिव्रता भक्ति होनी चाहिए, एक की भक्ति होनी चाहिए। और इसका मतलब ऐसा नहीं होता कि हम धर्म विरोधी हो रहे हैं। परमात्मा एक है, इनके अलावा जितने भी देवी देवता हैं, ब्रह्मा विष्णु महेश हैं, जितनी देवियां हैं, हनुमान जी हैं, गणेश जी हैं, जितने भी देवता हैं, या फिर कुल देवता है, कुल देवी है, भूमिया देवता है, इतने सारे देवी देवताओं के नाम हम गिना देते हैं। बोलचाल में 33 करोड़ देवी देवता बोलते हैं। तो वैसे तो 33 कोटि देवी देवता है, वो भी जड़ देवता है। तो जितने महापुरुष हुए उन सब की हमें, उन सब के प्रति श्रद्धा होनी चाहिए, उनके गुणों से हमें सीखना चाहिए, जो कि उनके प्रति हमारी सच्ची श्रद्धा होगी। हम इसकी भी पूजा कर रहे हैं, उसकी भी पूजा कर रहे हैं। आज सोमवार आ गया तो शिवलिंग में जल चढ़ाने जा रहे हैं, मंगलवार आ गया को तो किसी दूसरे देवता का उपवास रख रहे हैं, तो ये भक्ति नहीं होगी। इससे तो आप न इधर के रहेंगे न उधर के रहेंगे। कृष्ण जी ने भी ये बताया कि उस एक परमात्मा की भक्ति करनी है। वेद हमें कहते हैं कि एक परमात्मा है, उसी की उपासना करनी चाहिए। वैदिक ग्रंथों का क्या कथन है? न त्वावाम अन्यो पार्थिवो न जातो न जनिष्यते। उस परमात्मा के जैसा न कोई हुआ है न कोई होगा। और परमात्मा कितने हैं तो कहते हैं एकम एव अद्वितीयम, न द्वितीयो न तृतीयो चतुर्थो नापि उच्यते, न पंचमो न षष्ठो सप्तम्यापि न उच्यते। परमात्मा दूसरा नहीं है, तीसरा चौथा पांचवा छठा सातवां आठवां नौवां दसवां गिनती जहां तक रहती है, परमात्मा उनमें से कोई भी नहीं है, परमात्मा एक है। उस एक की हमें भक्ति करनी चाहिए। इसी को कहा है पतिव्रता साधन मान। बाकी सभी महापुरुषों से हम कुछ न कुछ सीखें, आप श्री राम को देखेंगे, वो भक्ति करते हैं, वो ध्यान करते हैं। श्री कृष्ण जी को देखें, वो भी ध्यान करते हैं, उनको ऐसे ही योगेश्वर थोड़ी कहा है। शिव जी को देखें, वो तो पाँच पाँच हजार वर्षों की समाधि लगाते हैं। तो ये जिसका ध्यान करते हैं उनकी हम भक्ति करें, उसको कहा गया है पतिव्रता साधन मान। आगे कह रहे हैं श्री युगल किशोर को जाप है। जाप किसको कहते हैं? अपने आराध्य और इष्ट के नाम को बार बार हम दोहराते हैं ना, उसको जाप कहा जाता है। तीन प्रकार के जप होते हैं सामान्य रूप में। एक जप है जो जोर जोर से राजश्यामा जी राजश्यामा जी राजश्यामा जी राजश्यामा जी बोलते हैं ना। छोटे बच्चों के लिए बिल्कुल जो नए नए बच्चे हैं उनके लिए ठीक है, उच्चारण भी उनका सही होगा कम से कम। उसके बाद दूसरे नंबर पर आता है उपांशु जप। उपांशु मतलब बुदबुदा करके, होठ हिल रहा है, आवाज नहीं आ रही है पर होठ हिल रहा है, तो ये दूसरे किस्म का जप है। तीसरा है न आवाज आ रही न होठ हिल रहा है, बस मन ही मन में हम नाम दोहरा रहे हैं, मानसिक जप जिसको कहा जाता है। तो वो जप भी कैसा होना चाहिए? तज्जपस तदर्थ भावनम, जिसका जप कर रहे हैं उसके अर्थ की भावना करके उसके नाम को बार बार दोहराना, उसे जप कहा जाता है। और ये सबके लिए नहीं है, जो कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह सोलह वर्ष के सत्रह वर्ष के बच्चे हो गए हैं और उनको यदि ध्यान की प्रक्रिया पता नहीं है कि ध्यान कैसे किया जाता है, लेकिन उनको धर्म से जोड़े रखने के लिए, राज्य के प्रति भाव बनाए रखने के लिए उन्हें ये सब चीज़ें दोहराई जाती है। राजश्यामा जी राजश्यामा जी बुलाया जाता है या फिर तारतम का जप कराया जाता है। तो ऐसे जो जप की प्रक्रिया है वो उनके लिए है जो जिनको ध्यान का पता नहीं है। बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं कि ध्यान से भी बड़ा जप है, वास्तव में ऐसा नहीं है। जप तो प्रारंभिक सीढ़ी है। एक तरह से देखा जाए तो ये प्रत्याहार तक बढ़ने के लिए, जैसे योग के आठ अंग है ना, यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान और समाधि, तो जो पांचवी सीढ़ी है वह प्रत्याहार है। जप भी उन्हीं में से एक माना जा सकता है। लेकिन ये तो ऐसा ही है जैसे एक छोटा बच्चा है जो अंगूठा चूसता है, तो उसको अंगूठा छुड़ाने के लिए क्या करते हैं? जैसे जो निप्पल होता है रबर का, उसमें हम शहद डाल करके दे देते हैं ना, ताकि उसको चूसता रहे और अंगूठा चूसना छोड़ दे। लेकिन बच्चा दस बारह साल का हो गया, उसके बाद भी वो निप्पल चूस रहा है, तो आप क्या बोलेंगे कि हमारा बेटा तो मंद बुद्धि निकला, यही बोलोगे ना, हमारा बच्चा मंद बुद्धि निकला है तो छोड़ ही नहीं रहा है। और पंद्रह बीस साल का हो गया तब भी नहीं छोड़ रहा है, तब क्या बोलोगे? आप डॉक्टर के पास जाना चाहोगे, आप चिंता व्यक्त करोगे कि हमारा बेटा तो कैसा निकल गया देखो।
इसी तरह से मन जो बाहर भागता रहता है ना अंगूठे की तरह, उस उस अंगूठे से छुड़ा करके कहीं किसी शब्द में केंद्रित हो जाए, इसके लिए जप का लाभ है। राजश्यामा जी राजश्यामा जी बोले या फिर तारतम दोहराएं, पर जीवन भर हम जप नहीं कर सकते हैं, जीवन भर नहीं करना चाहिए। हाँ, चितवनी के प्रारंभ में मन को इधर उधर भागने से रोकने के लिए एक बार दो बार तारतम का जप करना तो ठीक है, पर सबसे उत्तम क्या है? जिसका नाम रटा जाता है उस नाम वाले को दिल में बसाना नाम लेने से भी ज्यादा उत्तम है। गलत तो नहीं लग रहा है? जिसका नाम लिया जा रहा है उस नाम वाले को दिल में बसाना बड़ा है कि नाम लेना बड़ा है? और दिल में बसाने के लिए कौन सी प्रक्रिया? चितवनी की प्रक्रिया है। हाँ, छोटे बच्चों के लिए या जिन्होंने नया नया तारतम लिया है, जो अभी अभी चितवनी सीख रहे हैं, उनके लिए जप का महत्व है। और जप हम किसका करते हैं? श्री युगल किशोर को जाप है। किशोर युगल स्वरूप जिनको हम राजश्यामा जी कहते हैं, तो उनके नाम का हम जप करते हैं। आगे कहते हैं मंत्र तारतम सोए। हम किसको मंत्र कहते हैं? मंत्र के रूप में हम तारतम को जप करते हैं या तारतम को हम मंत्र मानते हैं। अब प्रश्न ये है कि क्या तारतम वास्तव में मंत्र है या इसको क्या समझें? पहली बात तो यह है कि मंत्र का अर्थ हमें पता हो तो कोई विवाद ही नहीं हो। मंत्र कहते हैं मननात् इति मंत्रः, जिसका मनन किया जाए, जिसका चिंतन किया जाए, उसको मंत्र कहते हैं। तारतम ज्ञान का हमें चिंतन करना चाहिए। तारतम की चौपाइयां का मतलब केवल छह चौपाई नहीं है या फिर एक चौपाई या फिर दो चरण, ऐसा नहीं है। समाज में एक वर्ग ऐसा है जो कहता है कि नहीं, जो मंत्र है, जो ऊपर की पहली लाइन है ना, निज नाम श्री कृष्ण जी अनादि अक्षरातीत अथवा निज नाम श्री जी साहेब जी अनादि अक्षरातीत, तो यही मंत्र है। जबकि वास्तविकता ये है कि पूरी वाणी अठारह हजार सात सौ अंठावन चौपाई ये पूरा का पूरा तारतम ही है। यह जो मंत्र तारतम सोए कह रहे हैं, पूरी वाणी का हमें चिंतन करना चाहिए। और रही बात मंत्र की, अब इसमें भी एक विचारधारा यह है, कहती है कि जो पहले वाला तारतम अवतरित हुआ निजनाम श्री कृष्ण जी, वो हमारा बीज मंत्र है और उस मंत्र को नहीं बदलना चाहिए। कुछ लोगों ने मंत्र बदल दिया, पाप किया, इस तरह की बात होती है। वास्तविकता यह है कि बीज मंत्र कह करके कहीं पर भी वाणी बीतक में कोई एक चौपाई नहीं है। देवचंद्र जी को जहां दर्शन हुआ उस प्रसंग में राज जी और देवचंद्र जी के बीच की बातचीत को कहा है कि एक है तारतम बीज वचन, जो बातचीत हुई थी वो तारतम का बीज था, अंकुर था। उसके बाद उस बीज का जो वृक्ष और फल लगा, ये तारतम वाणी है पूरी। बीज मंत्र कहीं पर भी एक स्थान पर नहीं है। और दूसरा ये कि मंत्र बदला गया, ऐसा आरोप लगाया जाता है। किसने बदला? सनंद की वाणी जब अवतरित हुई, सनंद की वाणी में निजनाम श्री जी साहेब जी की छाप है, तो वहां बदलने वाला कौन? यदि बदलना पाप है यदि, तो फिर ये तो श्री जी ने बदला है, हमने किसी व्यक्ति ने थोड़ी बदला है। न जगदीश चंद्र आहूजा जी ने बदला है, न स्वामी जी ने बदला है, किसी ने भी नहीं बदला है। आज से 200, 250, 300 साल पुरानी वाणी हमने देखी, मैंने अपनी आंखों से प्रत्यक्ष देखी है, जिसमें निजनाम श्री जी साहेब जी है। तो ऐसा नहीं है कि तारतम बदला गया है। हिंदू मत के लिए पहले निजनाम श्री कृष्ण जी अवतरित हुआ था, बाद में जब कतेब पक्ष का ज्ञान अवतरित होना शुरू हुआ तो हिंदू मुसलमान सब के लिए सुर असुर सबों को एपति सब पर एक ही दया, तो हिंदुओं के लिए वह परमात्मा श्री जी है। श्री जी का तात्पर्य क्या होता है? श्री का तात्पर्य होता है अनंत ऐश्वर्य का जो स्वामी है वह परमात्मा। जी शब्द जो है वह सम्मान सूचक है, और साहेब जो है वो मुसलमानों के लिए भी है, ईसाई भी साहेब शब्द का प्रयोग करते हैं, तो हिंदू मुसलमान सबका वह परमात्मा है श्री प्राणनाथ जी, उनके लिए श्री जी साहेब शब्द का वहाँ प्रयोग हुआ है ताकि सब लोग समझ सकें। अगर केवल श्री कृष्ण जी कहते तो किसी एक सांप्रदायिक बाड़े में बंद करके रह जाता। और दूसरा कि जब तारतम दोनों है तो हमें इस बात पर विवाद करने की आवश्यकता ही नहीं है कि ये वाला तारतम सही है कि वो वाला तारतम सही है, दोनों तारतम सही है। रास, प्रकाश गुजराती, कलश गुजराती, खटरितु और किरंतन, इन पांच ग्रंथों में निजनाम श्री कृष्ण जी ही रहेगा और इनके अलावा बाकी जो ग्रंथ हैं उनमें निजनाम श्री जी साहेब जी की छाप रहेगी। तो दोनों तारतम अपने अपने जगह पर सही है। और रही बात कि नहीं निजनाम श्री कृष्ण जी वाला ही सही है क्योंकि उसमें सोलह अक्षर हैं, तो वास्तव में ये सिद्धांत भी गलत है, क्योंकि मंत्र में सोलह अक्षर ही होंगे, ये तो पूरी तरह से गलत है। इसको हमने कुछ दिन पहले की चर्चा में भी सुना था। गायत्री मंत्र की बात करते उसमें चौबीस अक्षर हैं, जगती छंद की बात करते उसमें अड़तालीस अक्षर हैं, अनुष्टुप छंद में बहुत सारे मंत्र हैं, त्रिष्टुप छंद में बहुत सारे मंत्र हैं, अलग-अलग छंद में अलग-अलग मात्राएं होती है। तो मंत्र जो है वो मात्रा के हिसाब से, छंद के हिसाब से अलग-अलग मात्राओं की होती है, इसलिए हमें इन सब विवादों में नहीं पड़ना है। जिसको लगता है कि नहीं हम निजनाम श्री कृष्ण जी बोलेंगे तभी हमारी आत्मजागृति होगी, आप उस तारतम का पाठ कीजिए। कि जिसको लगता है कि निजनाम श्री जी साहेब जी बोलने से हमारी आत्मजागृति होगी, आप उस तारतम का जाप कीजिए। पर तारतम जिसकी पहचान करा रहा है उसकी पहचान भी तो कीजिए, वो आवश्यक है। स्वरूप की तो पहचान नहीं है और केवल शब्द को पकड़ पकड़ कर बैठ गए तो उसका कोई लाभ नहीं है। मैं यहाँ पर बैठा हूँ, कोई मुझे गुरुजी कहेगा, कोई मुझे भ्राता जी कहेगा, कोई मुझे महात्मा जी कहेगा, कोई मुझे नाम लेकर के बुलाएगा, कोई मुझे बेटा कह करके बुलाएगा, मैं बदल थोड़ी जाऊंगा। परमात्मा को चाहे आप किसी भी शब्द से पुकारे, हाँ भाव वही होना चाहिए जैसा वाणी में व्यक्त किया है, स्वरूप वही होना चाहिए जैसा वाणी में व्यक्त किया है, अन्यथा आप उनको किसी भी नाम से संबोधित कर सकते हैं। हाँ, कृष्ण कहते हुए आप ब्रज वाले स्वरूप को लेते हैं, रास वाले स्वरूप को लेते हैं, तब आप परमधाम नहीं पहुंच पाएंगे। प्राणनाथ कहते हुए, श्री जी कहते हुए आप यदि मिहिर राज के तन से बच जाते हैं तो आप भी नहीं पहुंच पाएंगे। वास्तविकता यह है कि मूल स्वरूप को पकड़ने की आवश्यकता है, शब्दों के विवाद में नहीं पड़ना है। अब कहते हैं मंत्र तारतम सोए, तारतम को हम अपना मंत्र मानते हैं। अब मंत्र क्यों है, कैसे है, है कि नहीं है, इन सब विषयों को हमने समझा। अब आगे कहते हैं ब्रह्म विद्या देवी सही। विद्या किसे कहते हैं? कस्यापि वस्तुनः यथार्थतः ज्ञानम विद्या इति उच्यते। किसी भी वस्तु के यथार्थ ज्ञान को विद्या कहा जाता है। और अविद्या किसे कहते हैं? इसका उल्टा है, है ना? दुख को सुख समझना, अनात्म को आत्म समझना, चेतन को जड़ अथवा जड़ को चेतन समझना, ये सब अविद्या है। विद्या कितने प्रकार की होती है? विद्या होती है दो प्रकार की। धर्म के लक्षणों में भी एक लक्षण है विद्या, है ना, धर्म का आठवां लक्षण। यहां पर बहुत सारे विद्यार्थी हैं, आपको पूछा जाए कि कौन सी विद्या की आवश्यकता है, दो प्रकार की विद्या होती है, इतना तो मैं बता देता हूं, एक भौतिक और एक आध्यात्मिक। आपको पूछें कि कौन सी विद्या की आवश्यकता होती है तो आप क्या बोलेंगे? अगर कोई कहता है कि भौतिक तो वो गलत है, अगर कोई कहता है कि आध्यात्मिक तो वो भी गलत है, क्योंकि दोनों विद्या की आवश्यकता पड़ती है। भौतिक और आध्यात्मिक विद्या में क्या फर्क है? आध्यात्मिक विद्या का तात्पर्य है कि आत्मा और परमात्मा को बताने वाली विद्या। आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, हम कौन हैं, कहाँ से आए हैं, कौन सी विद्या सही है ना, भौतिक या आध्यात्मिक? देखिए, जैसे एक गाड़ी है, गाड़ी बनाया कैसे जाता है उसकी अलग इंजीनियरिंग होगी, चलाया कैसे जाता है उसकी ड्राइविंग की क्लासेस अलग होती है, जाना कहाँ पर है वो अलग बात है। ये शरीर गाड़ी है और इस शरीर रूपी गाड़ी को मेंटेन करने के लिए, चलाने के लिए जो कोई भी विद्या चाहिए, जो किसी भी प्रकार का ज्ञान चाहिए, वो भौतिक विद्या में आता है। क्योंकि भौतिक विद्या घुमा फिरा करके हमें क्या चीज़ दे सकती है? भोजन, वस्त्र, मकान, या फिर आजकल थोड़ी और चीज़ें बढ़ गई है। पहले तो आधारभूत आवश्यकताएं यही थी, आज इसके अलावा कम्युनिकेशन हो गया, मीडिया हो गया, है ना, एंटरटेनमेंट हो गया, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, मेडिकल फैसिलिटीज़ वगैरह हो गई है। हमारा पूरा का पूरा ज्ञान अभी इस इतनी चीज़ों पर ही सिमटा हुआ है। इससे, इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि कोई भी चीज़ होगी। हाँ, क्षेत्र बहुत बड़ा है क्योंकि हमने अपनी ज़रूरतें और अपनी ख्वाहिशें बहुत बढ़ा ली है, बाकी कुल मिलाकर के ये छह चीज़ें ही है। तो जो भौतिक विज्ञान है उससे हमें ये छह चीज़ें प्रोवाइड हो जाती हैं, ये छह चीज़ें उपलब्ध हो जाती हैं। लेकिन आध्यात्मिक विज्ञान से हमें ये पता चलता है कि जो शरीर रूपी गाड़ी है उसके द्वारा हमें चल करके जाना कहाँ पर है। क्योंकि गाड़ी भी खरीद ली हमने, उसमें ईंधन भी, फ्यूल भी पूरा भरा लिया, लेकिन उसके बाद हमें रास्ते का पता ही नहीं, तो मंजिल का पता ही नहीं, तो उसका कोई लाभ नहीं। इसलिए दोनों शिक्षा का अपना अपना महत्व है। यदि कोई कहता है कि नहीं आध्यात्मिक विद्या ही सर्वोपरि है, तो ऐसा भी नहीं है, क्योंकि भूखा व्यक्ति कितने दिन तक भक्ति करेगा? हम जो कपड़ा पहनते हैं, जो किताबें पढ़ते हैं, जिस माइक के साउंड सिस्टम के माध्यम से चर्चा सुन रहे हैं, जिस कैमरे में रिकॉर्ड कर रहे हैं, जिन गाड़ियों में बैठ कर के आप यहाँ तक आए हैं या यहाँ से जाने वाले हैं, ये सारी चीज़ें तो भौतिक विज्ञान का, भौतिक विद्या का ही कमाल है ना। और यहाँ बैठ कर के जो सुन रहे हैं वो आध्यात्मिक विद्या है। तो लक्ष्य बताने वाली जो विद्या है वो आध्यात्मिक विद्या है, और वहाँ तक पहुँचने के लिए इस गाड़ी को मेंटेन करने वाली जो विद्या है वो भौतिक विद्या है। और जो आध्यात्मिक विद्या है हम उसी को ब्रह्म विद्या भी कहते हैं, क्योंकि वो ब्रह्म के विषय में बताती है, परमात्मा के विषय में बताती है। उस ब्रह्म विद्या को हम कहते हैं देवी।
देवी इसलिए कहा जाता है क्योंकि देवी का अर्थ होता है दिव्य गुण वाले, और विद्या में ऐसा दिव्य गुण है कि हमारे जीवन में आए हुए अज्ञानता के अंधकार को हटा देती है, समाप्त कर देती है। वह दिव्य गुण होने से उसे देवी कहा जाता है। तो हम ब्रह्म विद्या को देवी कहते हैं। और आगे कहते हैं पुरी नौतन मम जोए। हमारी पुरी कौन सी है? नौतनपुरी। पुरी किसे कहा जाता है? पानीपुरी। पुरी का अर्थ होता है ऐसा स्थान, ऐसी जगह जहां से ज्ञान का प्रचार हो, उसको पुरी कहा जाता है। जैसे नौतनपुरी से पहले भी समाज में बहुत सारी पुरियां थी, जगन्नाथपुरी है, द्वारिकापुरी है, है ना, ऐसे कई पुरियां थी। हम नौतनपुरी को इसलिए पुरी कहते हैं क्योंकि जो तारतम ज्ञान है, जागृत बुद्धि का ज्ञान है, वो सबसे पहले कहाँ पर अवतरित हुआ? नौतनपुरी में, है ना। हम चौपाई कहते हैं, एते दिन त्रैलोक में हुती बुध सुपन, सो बुध जी बुध जागृत ले, प्रगटे पुरी नौतन। तो वहाँ पर तारतम ज्ञान सबसे पहले अवतरित हुआ, वहीं से तारतम वाणी का प्रचार प्रसार शुरू हुआ, इसलिए उस स्थान को हम पुरी कहते हैं। उसका महत्व कितना है? उसका एक ऐतिहासिक महत्व है कि वहाँ पर हमारा ज्ञान सबसे पहले अवतरित हुआ। अब लोगों, लोगों में ये व्यवहार भी, ये बात भी प्रचलित है कि नौतन धाम जो है वो हमारा धाम है, जो नौतनपुरी नहीं जाता है उसका आत्मिक कल्याण नहीं होता है, उसकी आत्मा जागृत नहीं होती, इस तरह की भी बात बताई जाती है। वास्तविकता ये है कि पहली बात तो ये कि आत्म जागृति के लिए आपको किसी जगह विशेष में जाने की ज़रूरत नहीं है। राज्य आपके हृदय धाम में है, आप कहीं भी रह करके देख सकते हैं। हाँ, इन स्थानों का एक ऐतिहासिक महत्व है। हमें ये देखने की इच्छा हो कि वाणी कैसे स्थान पर अवतरित हुई है, आपको नौतनपुरी जाना चाहिए। पर केवल ये सोच करके जाना या ये कह करके किसी को डराना या आस्था उत्पन्न कराना कि यहाँ, यहाँ नहीं जाओगे तो तुम्हारी आत्म जागृति नहीं होगी, वो भ्रम है। हाँ, पद्मावतीपुरी धाम पन्ना जी में आज भी श्री महामती जी के हृदय धाम में राज्य विराजमान है, प्राणनाथ जी आज भी गुम्मट जी में विराजमान है, इसलिए उसका महत्व सर्वोपरि है। हम उसको जागनी ब्रह्मांड का मूल मिलावा कहते हैं। पद्मावतीपुरी धाम का वह महत्व है। महामंगलपुरी धाम का महत्व ये है कि वहां से, क्योंकि सूरत का नाम का स्थान है, सूरत से ही श्री जी साहब के साथ में 500 ब्रह्म सृष्टियों की जमात चली और आगे जाकर पन्ना जी तक पहुंची। पूरे पन्ना जी तक पहुंचने के क्रम में जागनी का कार्य किया तो सूरत से जागनी लीला वास्तव में प्रारंभ हुई, इसीलिए उसका ऐतिहासिक महत्व है। तो नौतनपुरी और महामंगलपुरी का हमारे लिए ऐतिहासिक महत्व है। साथ में महत्व इस बात का भी है कि अभी आप जाएंगे तो जैसे हमारा मंदिर है यहाँ, यहाँ पर भी वही राज्य पधराए हुए हैं और वहाँ पर भी वही राज्य पधराए हुए हैं, तो इतना महत्व है कि राज्य वाणी पधराई हुई है, तो हमारे लिए वैसा ही भाव होना चाहिए। हाँ, गुम्मट जी में पद्मावतीपुरी धाम पन्ना में श्री प्राणनाथ जी अभी भी विराजमान है, इसलिए उसका स्थान इस पूरे ब्रह्मांड में और कोई नहीं ले सकता। हाँ, कोई ये कहता है कि इस जगह पर गए बिना, चाहे कोई भी पुरी हो, नौतनपुरी में गए बिना आपकी जागनी नहीं हो सकती, ऐसा कहेंगे तो उनके लिए सवाल ये है कि लालदास जी तो नहीं गए थे, लालदास जी तो नौतनपुरी पहुंचे ही नहीं, जा रहे थे, श्री जी ने ही रोक दिया कि आप जिनकी खोज में आए थे वो खोज आपकी पूरी हो चुकी है, तो वो नहीं गए, फिर भी उनकी जागृति हुई। चिंतामणि जी हैं, चिंतामणि जी का धामगमन रामनगर में हुआ था पन्ना जी पहुंचने से पहले ही, उनकी भी तो आत्मजागृति हो चुकी थी ना। तो आत्मजागृति के लिए किसी विशेष स्थान की आवश्यकता नहीं होती है। बाकी सभी पुरियों का अपना अपना महत्व है जो हमने सुना। हाँ, हमारे संप्रदाय की पद्धति में हम नौतनपुरी को अपनी पुरी मानते हैं क्योंकि हमारे ज्ञान की शुरुआत वहाँ से हुई थी। अब आगे कहते हैं अठहत्तर सौ पख शाखा सही। हमारी शाखा कितने पक्ष की है? अठहत्तर सौ, आठ उत्तर सौ, मतलब एक सौ आठ पक्ष की शाखा। एक सौ आठ पक्ष कौन कौन से? नौ प्रकार की भक्ति बताई गई है, हम नवधा भक्ति जिसको कहते हैं। नवधा भक्ति कौन कौन सी लगभग सबको पता ही होगा। श्रवण है, मनन है, पाद सेवन, स्मरण, अर्चना, वंदना, दास्य, साख्य, आत्मनिवेदन, ये नौ प्रकार की भक्ति है। इसको मानने वाले लोग तीन गुणों से युक्त हैं। तीन गुण तो पता ही है सबको, रजोगुण, तमोगुण, सतोगुण। क्रम कोई भी हो सकता है, सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण, या तमोगुण, सतोगुण, रजोगुण, कुछ भी बोले। हाँ, क्रमशः देखें तो सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण, तीन प्रकार के लोग हैं। सबके अंदर तीनों गुण होते हैं, सबके अंदर। जब तक कोई व्यक्ति जीवित है तब तक तीनों गुण रहते हैं। हाँ, समाधि की एक अवस्था ऐसी होती है ध्यान में, जब वह उतने समय के लिए तीनों गुणों से परे हो जाता है, परंतु जब भी कोई क्रिया चल रही होती है उस समय तीनों गुण रहते हैं।
जब सतोगुण अधिक होती है, सतोगुण की प्रधानता होती है, तो हम शांत होते हैं, ध्यान करने का मन करता है या फिर पढ़ने का मन करता है। ये सतोगुण की अधिकता में। कोई भी काम करने का मन है किसी को, भागदौड़ का काम होता है ना, शारीरिक श्रम वगैरह है, वो रजोगुण की अवस्था है। और जब हम नींद में होते हैं या बहुत अधिक आलस्य आता है, वो अवस्था तमोगुण की है। अब जैसा मैंने पहले ही कहा कि सबके अंदर तीनों गुण है, यदि तमोगुण ना हो तो किसी को नींद ही नहीं आएगी, नींद नहीं आएगी तब भी शरीर कुछ समय के बाद में खराब हो जाएगा। तो तमोगुण का भी बैलेंस होना जरूरी है। यदि रजोगुण नहीं होगा तो कोई व्यक्ति काम कर नहीं सकता है, किसी भी तरह का कोई काम नहीं कर सकता है। और फिर सतोगुण ना हो, व्यक्ति के अंदर हमेशा काम क्रोध आदि विकार आते ही रहेंगे, भक्ति में कभी भी मन नहीं लगेगा। तो हर व्यक्ति कभी ना कभी कोई ना कोई ऐसा समय तो आता है जब वो शांत होता है, वो सतोगुण की अवस्था का होता है। जब कोई थोड़ी सी चंचलता होती है या थोड़ा बहुत गुस्सा आ रहा होता है तो वो अवस्था रजोगुण की है। और जब हम घनघोर आलस्य और प्रमाद की अवस्था में है तो वो अवस्था तमोगुण की है। तो जो भक्ति करते हैं उनमें भी ये तीनों गुण प्रधान होते हैं। अब नौ प्रकार की भक्ति है, तीनों गुणों के लोग करते हैं तो कैसे कितने हो गए? सतोगुण के नौ प्रकार के, रजोगुण के नौ प्रकार और तमोगुण के नौ प्रकार। इस तरह से नौ तिया सत्ताईस पक्ष हो गए। और इन्हीं भक्ति, इन्हीं नौ प्रकार की भक्ति को तीन प्रकार के लोग मानते हैं, तीन तरीके से। वो तीन तरीके हैं, पुष्टि, प्रवाह और मर्यादा। इनका अर्थ क्या है? पुष्टि का अर्थ है कि हम जो कर रहे हैं भक्ति, उसको बहुत अच्छी तरह से सोच समझ करके जो कर रहे हैं, कि जो कर रहे हैं उसका पता है हमें, तो ये पुष्टि है। अपनी आत्मा के कल्याण के लिए ऐसा सोच करके जो समझ करके कर रहा है उसको पुष्टि कहते हैं। प्रवाह का तात्पर्य है कि इतने सारे लोग कर रहे हैं तो हम भी कर लेते हैं, एक दूसरे की देखा देखी जो करते हैं वो प्रवाह की भक्ति है। और मर्यादा का मतलब यह है कि यदि हम नहीं करेंगे तो लोग क्या कहेंगे। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर भी आप सब चर्चा सुनने के लिए आए हैं, यहाँ भी तीन तीन तरह के लोग हैं सुनने वाले, तीनों गुण तो सब में है ही, लेकिन तीन तरीके हैं। कुछ लोग ये सोच करके आए हैं कि बीतक सुनना है हमारी आत्मा के कल्याण के लिए, राज जी ने हमारे लिए लिखवाया है।
कुछ लोग ये सोच करके आ रहे हैं कि इतने सारे सुंदर साथ जा रहे हैं, चलो हम भी चले जाते हैं। कुछ लोग ये सोच करके भी आए हैं कि अगर नहीं जाएंगे बाद में पूछेंगे कि क्यों नहीं आए थे तो क्या जवाब देंगे। मर्यादा होती है ना, एक औपचारिकता है, घंटी बजी है तो जाना पड़ेगा उठ करके, वरना पड़े रहते हैं। तो इस तरह से तीन तरफ से लोग मानते हैं, पुष्टि, प्रवाह और मर्यादा। तो पहले 27 पक्ष हो गए थे, 27 तिया 81 पक्ष हो गए, क्योंकि सबके एक एक बटेंगे ना, 81 पक्ष, 81। बयासीवां पक्ष है वल्लभाचार्य जी का। वल्लभाचार्य जी जिन्होंने भागवत की सुबोधिनी टीका की थी, भागवत की उन्होंने टीका की, अर्थ किया, उसको कुछ लोग सुबोधिनी टीका कहते हैं, कुछ लोग सहजनी टीका कहते हैं। इसमें उन्होंने ब्रज और रास की लीला का, अखंड की लीला का वर्णन करने का प्रयास किया और प्रेम लीला को, ब्रज वधुओं की प्रेम लीला को व्यक्त करने का प्रयास किया। तो इसीलिए नवधा भक्ति से ऊपर प्रेम लीला का वर्णन होने के कारण उस पक्ष को बयासीवां पक्ष कहा जाता है। और तिरासीवां पक्ष है कबीर जी का, क्योंकि कबीर जी ने तो ब्रज और रास से भी ऊपर की बात बताई है, अक्षर तक की बात उन्होंने बता दी। क्या कहा उन्होंने कि अक्षर से भी ऊपर अक्षरातीत का भी संकेत किया। जा घर में अबला बसे बहे प्रेम के पूर, कहे कबीर सुनो भाई साधो वह घर हमसे दूर। चलते चलते पग थका नगर रह्या नौकोस, बीच में डेरा पड़ गया कबीरा किसको देऊं दोस्त। तो जो डेरा पड़ा वो अक्षर का ठौर है। अक्षर के रंगमहल से अक्षरातीत का जो रंगमहल है उसकी जो दूरी बताई गई है परम धाम की लीला के रूप में, तो वह 9 लाख कोस की बताई गई है। मध्य में यमुना जी है, साढ़े चार, साढ़े चार लाख कोस के हिसाब से। तो इस तरह से उन्होंने अक्षर और अक्षरातीत का भी संकेत में वर्णन किया है, प्रेममयी ध्यान का उन्होंने वर्णन किया है। तो वल्लभाचार्य जी से और ऊपर की पहुंच हो गई उनकी, तो वो तिरासीवां पक्ष हो गया। अब बच्चे 25 जो हैं वो 25 पक्ष कहाँ के हैं? परम धाम के। परम धाम के 25 पक्ष, धाम तलाव कुंजबन सोहे माणिक नेहरे वन की जो है, पश्चिम चौगान बड़ो बन कहिए, पुखराजी जमुना जी लइए, आठों सागर आठ जिमी के, ये 25 पक्ष धाम धनी के, ये 25 पक्ष परम धाम के। तो 83 और 25 कितने हो गए? 108। तो 108 पक्ष की शाखा है हमारी।
अठहत्तर सौ पख शाखा सही। और क्या कहते हैं? शाला है गोलोक। गोलोक को हम अपनी शाला मानते हैं। शाला किसको बताया था? हमने हरिद्वार के प्रसंग में पहले दिन की चर्चा में ही सुना था कि जहां कुछ समय के लिए रह करके आराध्य के साथ में लीला की हो, उस स्थान को शाला कहा जाता है। गोलोक कौन सा लोक है? गोलोक का अर्थ है गायों का लोक। हमने जो ब्रज में लीला की, वह ब्रज लीला जहां अखंड है, उस अखंड ब्रज लीला को गोलोक कहा है। तो हमारी वह शाला है, क्योंकि वो लीला हमारी है, इसीलिए हम उसको शाला कहते हैं। और आगे कहते हैं सतगुरु चरण को क्षेत्र है। हमारा स्थान कौन सा है? सतगुरु के चरण कमल। अब सतगुरु कौन है वो हम कल सुन चुके हैं। सतगुरु ब्रह्मानंद है, राज जी हमारे सतगुरु हैं। और किरंतन की वाणी भी कहती है सतगुरु मेरा श्याम जी मैं अहनिश चरणे रहूं। तो यहाँ पर भी वही बात बता रही है, सतगुरु चरण को क्षेत्र है। तो परब्रह्म के चरण कमल को ही हम अपना क्षेत्र मानते हैं, हम उन्हीं के चरण कमल का ध्यान करते हैं। हम जब प्रार्थना भी करते हैं चर्चा से पहले, तब भी यही कहते हैं ना, वंदो सदगुरु चरण को, तो वहाँ सदगुरु चरण की वंदना हो रही है। अथवा प्रथम लागू दो चरण को धनिये न छुड़ाइयो खिन, वहाँ पर भी युगल स्वरूप के चरण कमल की बात हो रही है। तो इस तरह से सदगुरु के चरण कमल को क्षेत्र बताया है, जहां जाए सब शोक, जहां जाने पर सभी प्रकार के शोक, सभी प्रकार के दुख समाप्त हो जाते हैं, क्योंकि वह स्वयं आनंद के स्वरूप हैं। अब क्योंकि चरण में ध्यान लगाने की बात की जा रही है अथवा चरण को क्षेत्र बताया जा रहा है, इसका कारण क्या है कि जहां चरण होते हैं वहां पूरा स्वरूप होता है कि नहीं। जैसे हम कभी बोलचाल की भाषा में किसी महान व्यक्ति का, गुरुजन का सम्मान करना होता है, हमारे घर में आए तो हम क्या बोलते हैं कि आपके चरण कमल हमारे घर पर आए, बहुत खुशी हुई। और वहाँ पेट भी आया होता है, गर्दन भी आई होती है, पूरा सिर भी आया होता है, पर बोलचाल की भाषा में हम एक सम्मानजनक रूप से चरण की बात करते हैं कि आपके चरण कमल हमारे घर पर आए, जबकि पूरा स्वरूप आया होता है। और ये निश्चित है कि चरण कमल आएंगे तो नट बोल्ट थोड़ी है कि खोल करके केवल चरण चरण भेज देंगे, पूरा स्वरूप ही आएगा ना। तो जहाँ चरण होंगे वहाँ पूरा स्वरूप होगा। उन युगल स्वरूप का ही हम ध्यान करते हैं और उनमें भी चरणों से ध्यान की शुरुआत करते हैं जो कि हमारे लिए क्षेत्र हैं। अब आगे कहते हैं सुख विलास माहे नित्य वृंदावन। हमारे सुख विलास का स्थान कौन सा है? नित्य वृंदावन। नित्य वृंदावन कौन सा है? ये वाला वृंदावन तो नहीं है जो यूपी में है, ये तो नित्य नहीं है, ये अनित्य है। इसकी तो शुरुआत हुई है और महाप्रलय में समाप्त हो जाएगा। नित्य का मतलब है जो हमेशा रहने वाला है। योग माया के ब्रह्मांड में वह अखंड रासलीला जहां लीला किसने की थी? किसने लीला की थी? ब्रज की गोपियों ने, है ना? वो ब्रज की गोपियां कौन है? हाँ जी, हम ही है ना। आनंद रूपा या सख्यौ ब्रजे वृंदावने स्थिता कलौ प्रादुर्भविष्यन्ति पुनर्यास्यन्ति तत्पदम। जिन ब्रज वधुओं ने द्वापर युग में लीला की थी ब्रज वधुओं के रूप में, कलयुग में वही ब्रज वधुएं सुंदर साथ के ब्रह्म सृष्टि के रूप में आई है। तो हमने जो रास की लीला की थी, जो अखंड है, उस अखंड वृंदावन को कहा गया है नित्य वृंदावन। वो हमारे सुख विलास का स्थान है, क्योंकि वह हमने रास की लीला की थी। रास का अर्थ क्या होता है? सुख का स्थान। रसो वही सह, आनंद को ही रास कहा जाता है। तो नित्य वृंदावन को हम सुख विलास का स्थान मानते हैं। और क्या कहते हैं? ऋषि महाविष्णु है जो है। किसको ऋषि कहते हैं? महाविष्णु को। ऋषि का अर्थ क्या होता है? ऋषि वही मंत्र दृष्टा रह। सामान्य रूप में अर्थ क्या है कि जिन्होंने समाधि की अवस्था में मंत्रों को देखा है वो ऋषि है। अब यहाँ महाविष्णु है, महाविष्णु ने तो नहीं देखा, इसका मतलब ऐसा नहीं है। महाविष्णु तो इन सबके भी महाकारण है। ऋषियों के हृदय में जो ज्ञान आया पहले महाविष्णु के यहाँ ही आता है। महाविष्णु से इन ऋषियों के हृदय में आया और हमारे आने के संबंध में जितनी भी भविष्यवाणी लिखाई है किसी न किसी ऋषि के द्वारा लिखाई है, जो ज्ञान पहले महाविष्णु के हृदय में आया है, इसलिए महाविष्णु को हम ऋषि कहते हैं। और कह रहे वेद हमारो स्वसम है। हमारा वेद कौन सा है? स्वसम वेद। बच्चे जितने भी आए हैं नए बच्चे, आपको पूछेंगे वेद कितने हैं? कितने वेद हैं? चार वेद का नाम याद है? नाम तो कम से कम याद है, मैं वेद का मंत्र नहीं पूछूंगा। चार वेद है, ऋग, यजु, साम और अथर्ववेद। ठीक है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। अब यहां क्या कह रहे हैं? वेद हमारो स्वसम है। ये तो पांचवा वेद हो गया इस हिसाब से। तो संसार तो चार वेद को ही जानती है, पांचवा वेद तो है ही नहीं, ऐसा बता देंगे तो आप कैसे साबित करोगे कि आपकी वाणी स्वसम वेद है या पांचवी वेद होती भी है? वेद का अर्थ होता है ज्ञान। ठीक है, वेद का अर्थ है ज्ञान। और ज्ञान की संख्या नहीं है कि एक वेद है कि दो वेद है, तीन वेद है, चार वेद है। ऋषियों के हृदय में जो ज्ञान प्रकट हुआ उस समय, उस ज्ञान को वेद व्यास जी ने चार भागों में विभक्त किया, कर्म, उपासना, ज्ञान और विज्ञान के हिसाब से। अन्यथा इन ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद के अलावा भी महर्षि दयानंद सरस्वती जी ने पांचवें वेद का अस्तित्व स्वीकार किया है, लेकिन उन्होंने क्या कहा? इतिहास पुराणादा पुराणानाम पंचम वेदानाम वेद, इतिहास और पुराण को उन्होंने पांचवा वेद स्वीकार किया है। इसका तात्पर्य यह है कि हम वेदों को चार ही नहीं कह सकते। हाँ, ये है। अब अगला सवाल ये है कि स्वसम वेद किसे कहते हैं? आप, आपका स्वसम वेद क्या है? स्वसम का अर्थ होता है स्वयं का, अपना, वेद का अर्थ होता है ज्ञान। तो स्वसम वेद का अर्थ हुआ अपना ज्ञान अथवा आत्मज्ञान। और हम आत्मज्ञान किससे प्राप्त कर रहे हैं? इस ब्रह्मवाणी से। तो ब्रह्मवाणी को हम स्वसम वेद कहते हैं। स्वसम वेद अर्थात आत्मा का वेद अथवा आत्मवेद अथवा आत्मज्ञान। और आगे कहते हैं तीर्थ जमुना सोय। हमारा तीर्थ कौन सा है? जमुना जी को हम अपना तीर्थ मानते हैं। कौन सी जमुना जी? दिल्ली में बह रही वो? नहीं, यही तो आपके तो पास में बहती है, है ना? ये तो निजानंद संप्रदाय की पद्धति में बताया तीर्थ जमुना सोए। कौन सी जमुना? परमधाम वाली। देखिए, ये जो यमुना जी है वो तो पार कराने वाली है नहीं, ये यमुना जी तो पार कराने वाली नहीं है, कूद के मत देखना, ये तो डुबोने वाली है। परम धाम की जो यमुना जी है वो तीर्थ है, लेकिन उसको तीर्थ क्यों कहा है? तीर्थ का अर्थ होता है तराने वाली। परम धाम में जो यमुना जी है उसमें पानी नहीं बहता है, वो पानी वाली नदी नहीं है कि आप जा करके ढूंढने लग जाओ कि ये तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर के जो पानी बनता है, वो ऐसा नहीं है। केवल लीला रूप में उसको नदी के रूप में दर्शाया है। वास्तव में राज्य और श्यामा जी के युगल स्वरूप के हृदय में जो प्रेम का सागर प्रवाहित होता है, उस प्रेम, उस आनंद को ही वहां यमुना जी के रूप में दर्शाया है। तो जब हम चितवनी करते हैं, हम कहते हैं ना यमुना जी में डुबकी लगा रहे हैं, तो वहां पानी में मैल नहीं धो रहे हैं, वहां राज्य के प्रेम में डुबकी लगाना है। तो जो एक बार राज्य के प्रेम में डुबकी लगा ले, आनंद में डुबकी लगा ले, वो तो तर ही जाएगा ना, उसके लिए फिर क्या बच जाएगा? तो तरना ही तीर्थ है, जना यही तरंती तानी तीर्थानी। तो इसीलिए हम यमुना जी को अपना तीर्थ मानते हैं, क्योंकि वह युगल स्वरूप के हृदय में बहता हुआ प्रेम और आनंद का रूप है, नदी के रूप में उसको दर्शाया गया है। उस प्रेमानंद में डुबकी लगाना ही वास्तव में तीर्थ है। वाणी भी तो कहती है, पाक न होइए इन पानिए, चाहिए अर्श का जल, नहाइए हक के जमाल में, तब होइए निर्मल। उस प्रेम आनंद में डुबकी लगाकर ही हम निर्मल हो सकते हैं, हम इस संसार से हमारा जीव मुक्त हो सकता है। इसलिए हम जमुना जी को तीर्थ मानते हैं। अब आगे तो वैसे प्रसंग और भी है। शास्त्र किसे कहते हैं, ज्ञान कौन सा है, हमारे आनंद का मूल कौन सा है, धाम कौन सा है, घर कौन सा है, संप्रदाय का नाम कौन सा है। अभी इन प्रश्नों का उत्तर प्राप्त होना बाकी है, पर क्योंकि समय भी पूरा हो गया है और सुंदर साथ को भी कुछ समस्या हो रही है, तो कल की चर्चा में हम सुनेंगे कि हमारी जो आगे की पद्धति, अभी हमने आधी पद्धति लगभग समझ लीजिए कि सत्तर प्रतिशत पद्धति सुन ली है, अभी तीस प्रतिशत और बचता है। और उसके बाद ये सारी पद्धति सुनने के बाद हरिद्वार के जितने आचार्य उपस्थित थे उन आचार्यों ने श्री जी के साथ किस तरह का व्यवहार किया और वहाँ ऐसे कौन से निशान मिली जिससे श्री जी को विजय अभिनंद बुद्ध निष्कलंक स्वरूप के रूप में स्वीकार किया गया, और उसके बाद फिर श्री जी दिल्ली की तरफ कैसे प्रस्थान करते हैं और दिल्ली में आगे कैसी घटना होती है, किस प्रकार की घटना होती है, ये सारी भी तक सुनेंगे हम कल। अब समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए। शास्त्र श्रवण श्री भागवत, बुद्ध जागृत को ज्ञान, कुल मूल हमारो आनंद है, फल नित्य विहार प्रमाण, फल नित्य विहार प्रमाण। बोलो श्री प्राणनाथ, बोलो श्री सदगुरु महाराज की प्रणाम।